नमस्कार फ्रेंड, मैं अंजना दीक्षित, मेरे चैनल Anjana Dixit ki aasan recipe में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ मुंबई का मशहूर वड़ा पाव। मुंबई जो आया और उसने वड़ा पाव ना खाया तो उसने फिर क्या खाया। तो इस मुंबई के वड़ा पाव को मैं मुंबई के ही स्वाद में घर घर तक पहुंचा रही हूँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
तो वड़ा पाव बनाने के लिए शुरुआत हम करते हैं चटनियों से। यहाँ पर हमने दो हिस्सा धनिया, एक हिस्सा पुदीना और स्वाद के अनुसार हरी मिर्च और कुछ पत्तियाँ करी पत्ते की ले ली हैं। इन सबको हमने अच्छी तरह से धो करके साफ़ करके रख लिया है। तो अब हम इनकी चटनी बनाते हैं। तो एक एक करके हम सारी पत्तियाँ डालेंगे। पहले हम धनिया की पत्तियाँ डाल रहे हैं। अब ये पुदीना इसको भी ऐड कर देते हैं। ये देखिए हमने डंडियाँ इसी में जुड़ी हुई रखी हैं और ये कड़ी पत्ता, इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है, ये इसको बिल्कुल स्किप ना करें। छः सात हरी मिर्च या स्वाद के अनुसार, लहसुन की कलियाँ सात आठ, अदरक एक इंच का टुकड़ा बारीक किया हुआ, आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच काला नमक और एक छोटा चम्मच सादा नमक मैं डाल रही हूँ। तो नमक आप बाद में टेस्ट करके भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आधा कप पानी डालते हैं और अब हम करते हैं ढक्कन को बंद और बढ़िया सी चटनी पीस कर तैयार करते हैं। तो ये देखिए चटनी हमने पीस ली है। इतनी ही गाढ़ी हमको रखनी है। ये देखिए बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं रखनी है और एकदम टाइट भी नहीं रखनी है। तो अब चटनी को एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और अब इसमें हम नींबू निचोड़ देंगे। तो ये बड़े साइज का नींबू है, आधा नींबू, इसको हमने निचोड़ दिया, मिक्स कर दिया। तो ग्रीन चटनी तो रेडी हो गई है। अब हमको मीठी चटनी बनानी है। तो चलिए मीठी चटनी बनाना शुरू करते हैं। तो ये हमने इमली ले ली है, वज़न में है पचास ग्राम। और अब हम इमली का चार गुना गुड़ या चीनी डालेंगे। तो यहाँ पर मैं गुड़ की चटनी बना रही हूँ, तो ये दो सौ ग्राम हमने गुड़ ले लिया। अब हम इन दोनों को भिगो देते हैं। एक गिलास हम पानी का यूज़ करेंगे और इनको भीगने के लिए पंद्रह बीस मिनट के लिए छोड़ देते हैं। तो अब बीस मिनट हो चुके हैं। ये देखिए इमली काफ़ी फूल गई है। तो अब गैस की तरफ चलते हैं। ये हमने एक हांडी ले ली है। अब हम इस इमली को गुड़ और पानी सहित डाल देंगे। अभी हमें इसको कुछ नहीं करना है, पहले हमें इसको पका लेना है। तो जैसे ही चटनी में उबाल आती है वैसे ही हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच सौंफ के दाने, क्योंकि सौंफ का पाउडर हमारे पास नहीं है तो सौंफ को हम यहीं पर पका लेते हैं। पकते हुए दस मिनट हो गए हैं, इमली काफ़ी फूल गई है। तो अब हम गैस को बंद करते हैं, ढक कर रख देते हैं। ठंडा होने के बाद हम इसे खोलेंगे। तो अब आधा घंटा हो चुका है, चटनी हमारी ठंडी हो चुकी है। तो अब हम इसमें हाथ लगा सकते हैं, ये गर्म नहीं है। ये देखिए तो अब हम साफ हाथों से इमली को मसलेंगे। इसमें बीज होते हैं, रेशे भी होते हैं, इन सबको हमें अलग करना है। तो यहाँ पर हमने बिल्कुल साफ हाथों से इमली को मसल लिया है। ये देखिए, इसके हम बीज, रेशे सब निकाल लेते हैं। तो अब इमली का ये जो पल्प बच गया है इसको हम वापस मिक्सर के जार में डालेंगे और दो मिनट के लिए इसको ग्राइंड कर लेंगे। इमली को पीसना बहुत ज़रूरी है, इससे इमली में चिकनापन आता है। और अभी भी इसमें काफ़ी रेशे हैं जो ये ऊपर छन्नी में रह जाएंगे। तो अब हम छन्नी से पल्प को अलग कर लेते हैं। तो ये जो इतने रेशे निकले हैं इनको हम अलग कर देंगे। अब इमली के पल्प को हम फिर से हांडी में डालते हैं, गैस पर चढ़ा देते हैं। फ्लेम हमें लो टू मीडियम ही रखना है। तो जब तक चटनी पक रही है तब तक हम चटनी में डाले जाने वाले मसाले तैयार कर लेते हैं। ये आधा चम्मच चिली फ्लेक्स, आधा चम्मच काला नमक, आधा चम्मच सादा नमक, एक चम्मच जिंजर पाउडर या सौंठ, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर जो रिकॉर्डिंग में स्किप हो गई है, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, ये कलर के लिए है, बहुत कम तीखी होती है। चौथाई छोटा चम्मच हम यहाँ हल्दी डालेंगे और अब आधा कप पानी डालकर इसको हम घोल लेंगे। गुठलियाँ ना रहें, इस तरह से हमें घोल लेना है। अब इस घोल को हम इमली के पानी में डालेंगे। तो ये जो इमली की चटनी पक रही है इसी में हम डाल देंगे और हिलाते हुए फिर से पकाएंगे। पाँच मिनट तक चटनी पक चुकी है। तो हम देख सकते हैं अभी थोड़ी पतली लग रही है। तो अब हम एक चम्मच अरारोट एक कटोरी में डाल रहे हैं और थोड़ा सा पानी डाल रहे हैं। ये देखिए, इसको भी घोलना बहुत ज़रूरी है, गुठलियाँ ना रहें। और अब इस घोल को हम धीरे-धीरे चटनी में डालते जाएंगे और चटनी को हिलाते जाएंगे। अब चटनी को तीन चार मिनट और पका लेंगे, या जब तक आपको चटनी पतली लगे तब तक आप पकाते रहें। अब आप देख सकते हैं कि काफ़ी गाढ़ी हो गई है। तो हम प्लेट में डालकर प्लेट टेस्ट कर लेते हैं। अब ये पूरी चटनी एक साथ धीरे-धीरे फिसल कर नीचे आ रही है, यानी कि चटनी हमारी रेडी हो गई है। तो अब हम गैस को करते हैं बंद, ढक्कन को करते हैं कवर और ठंडा होने के बाद ये देखिए हम इसको डालकर देख रहे हैं, परफेक्ट वड़ा पाव की चटनी बनकर तैयार हुई है। तो फ्रेंड, वड़ा पाव बनाने के लिए इसकी चटनियाँ बनानी बहुत ज़रूरी हैं, इसलिए दोनों चटनियाँ हमने बनाकर आपको दिखा दी। तो अब हम चलते हैं वड़ा पाव के मसाले की तरफ। तो ये उबले आलू हैं, इनको थोड़ा सा क्रैक आने तक हमने पकाया है ताकि अंदर तक बिल्कुल स्मूथ पक जाएं। अब हम इन्हें मैश करेंगे। तो ध्यान रहे, मैश हमें बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है, छोटे-छोटे टुकड़े हमें छोड़ देने हैं। इस तरह से हम जानबूझकर टुकड़े की तरह आलूओं को मैश करेंगे।
तो ये देखिए, दरदरे आलू हमने मैश कर लिए हैं। तो अब हम आलू का मसाला देखते हैं। तो ये हमने एक गांठ लहसुन को छील लिया है, कड़ी पत्ता, मिर्च, जीरा आधा छोटी चम्मच है, हरा धनिया, पंद्रह बीस काली मिर्च के दाने, इन सबको अब हम खलबट्टे में डालेंगे और कूट कर दरदरा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। मसाले फ्रेंड आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ध्यान रहे, वड़ा पाव बनाने के लिए किसी भी रेडीमेड मसाले का प्रयोग नहीं किया जाता है। तो हरा मसाला तो हमारा तैयार हो गया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। कढ़ाई गर्म हो गई है। अब हम इसमें एक टेबल स्पून तेल डालेंगे, थोड़ी सी राई, कड़ी पत्ता, थोड़ी सी बिल्कुल हींग डालेंगे, एक पिंच, आधा छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर, आधा आधा छोटा चम्मच कश्मीरी और तीखी लाल मिर्च का पाउडर। हल्का सा भूनेंगे और अब ये जो हमने हरा मसाला कूटा है इसको भी डाल देते हैं। फ्लेम स्लो है तो आधा मिनट हम इसको भी भून लेते हैं। एक चम्मच सूखा धनिया इसको भी डाल देते हैं। थोड़ा सा मिक्स करते हैं और अब हम इसमें आलू ऐड करते हैं। तो जितने बेसिक मसाले थे वो हमने सब डाल दिए, हमको अलग से कोई भी मसाले नहीं डालने हैं। अब हमें आलूओं को अच्छी तरह से इसमें भूनना है। तली में चम्मच हिलाते हुए हम पकाएंगे और धीमी धीमी आंच पर हमको इन्हें फ्राई करना है। फ्रेंड, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मेरी रेसिपी आपके पास तुरंत पहुंच सके। पाँच छः मिनट हमने भून लिया है। अब हम इसमें नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और नींबू निचोड़ेंगे। नींबू निचोड़ना बहुत ज़रूरी है, ये टेस्ट मेकर का काम करता है। अब हमें फिर से मिक्स करते हुए दो तीन मिनट भूनना है। वड़ा पाव के आलूओं को बहुत अच्छी तरह से भूना जाता है, तभी इसका स्वाद बढ़िया आता है। सात आठ मिनट हमने आलूओं को भूना है, बहुत बढ़िया खुशबू आ रही है। इस समय हम थोड़ा सा मसाला लेकर नमक चेक कर लेते हैं। और अब सबसे ज़रूरी है हरी चटनी। तो जो हमने हरी चटनी बनाई थी इसको हमें एक या दो चम्मच डालना है और फिर से एक दो मिनट के लिए भूनना है। अब हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, सिर्फ चटनी को मिक्स करना है। तो मसाला टोटल भुनने में दस मिनट हमारे लग गए हैं। अब हम यहाँ पर धनिया ऐड करते हैं। अच्छी खासी हमने भी मेहनत कर ली है, मैं तो थक गई हूँ, लेकिन मसाला भी मज़ेदार बना है। तो फ्रेंड, आप इस तरह से अगर मसाले को बनाएंगे तो आपके वड़ा पाव बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे। तो अब गैस को बंद करते हैं और मसाले को ढक्कन से कवर करते हैं। तो अब हम बेसन का घोल तैयार करते हैं। तो ये एक बड़ी कटोरी बेसन हमने ले लिया है। ये हमने घर में ही अपनी ही चक्की से पीस कर रखा था, इसलिए इसको छानने की ज़रूरत नहीं है। इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे।
चौथाई छोटी चम्मच हम यहाँ हल्दी का पाउडर डालेंगे और आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। बस यही तीन चीज़ें हमें डालनी हैं और अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और बेसन को मिक्स करते जाएंगे। गुठलियाँ ना पड़ने पाएँ, इसके लिए हमें लगातार हिलाते रहना है। तो ये देखिए कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, इस तरह का बेसन का घोल हमें बनाना है। बेसन का परफेक्ट घोल बनकर तैयार हुआ है। मैं इसमें सोडा का यूज़ नहीं कर रही हूँ, आप चाहें तो कर सकते हैं पर ज़रूरत नहीं है। मैंने पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख दिया था, तो बेसन हमारा फूल गया है। तो अब हम आलू के गोले बना लेते हैं। इस तरह से हमें मसाले के गोले बनाकर तैयार कर लेने हैं। जितने बड़ा आप चाहें उतने बनाकर रख लें और जब खाने का मन हो तब गरम-गरम भी बना सकते हैं। तो इस तरह से हम सारे गोलों को बेसन में डालते जाएंगे और बेसन से कवर करते जाएंगे। ध्यान रहे बेसन हमको ज़्यादा पतला नहीं करना है, नहीं तो ये आलूओं में अच्छी तरह से लिपटेगा नहीं। तो अब चलते हैं गैस की तरफ। तेल हमने चढ़ा दिया है, गरम हो गया है। तो अब हम एक एक करके वड़े को डालते जाएंगे। कढ़ाई में जितने वड़े आसानी से आ जाएं उतने ही हम डालेंगे। ये एक दूसरे से चिपके ना, इसका भी हमको ध्यान रखना है। तो इस तरह से हमने फ़िलहाल तो चार ही वड़े बनाए हैं। और अब हम बहुत सावधानी से इन्हें पलटेंगे। तो जो गरम तेल है इसको हम कलछी की सहायता से पहले वड़े के ऊपर डालेंगे, जिससे कि इसकी ऊपरी परत हार्ड हो जाए। और अब हमें धीरे-धीरे नीचे से इनको हिलाना है, जिससे कि ये चिपकने ना पाए। अब धीरे-धीरे करके पलट देंगे और कलर का भी बराबर ध्यान रखेंगे। अगर बहुत ज़्यादा तेज़ कढ़ाई है तो ये लाल भी हो सकते हैं, इसलिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही हमको तलना है। तो इस तरह से छः सात मिनट में उलट कर पलट कर वड़ा रेडी हो जाएंगे। इसका ये जो बारीक टुकड़ा है ये भी वड़े के साथ ही लगाया जाता है, तो इसको फेंकना नहीं है। तो अब हमने वड़ों को अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है, ये गोल्डन हो गए हैं। अब हम एक एक करके सारे वड़े निकाल लेते हैं। दिख रहे हैं ना शानदार, लेकिन वाकई ये शानदार ही हैं। तो अभी ये थोड़े से अधूरे हैं, क्योंकि वड़े में बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है और उसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत हो मिर्च की होती है। तो अब हम यहाँ मिर्च को तलेंगे। बीच से हम मिर्च के टुकड़े कर लेंगे, जिससे कि मिर्च फटे ना, और इसको तेल में निकाल कर रख लेते हैं। ये देखिए मिर्च भी तैयार हो गई है। और अब इधर दूसरी तरफ हमने तवा को गरम कर लिया है। इसमें हल्का हल्का हम पाव को सेकेंगे। तो पहले हम पाव को बीच से काट लेते हैं और काटने के बाद जस्ट गरम करने के लिए हमें तवे पर रखना है। तवे पर हमने तेल लगा दिया है, जिससे हमने बड़े तले थे। ऊपर साइड से भी हम थोड़ा सा तेल लगा देंगे और उलट पलट कर इनको थोड़ा सा गरम कर लेंगे।
तो अब पाव भी रेडी हो गए हैं। तो चलिए अब हम इनको प्लेट में निकाल लेते हैं और अब वड़ा पाव की प्लेटिंग करते हैं। ये लहसुन की चटनी है, इसके बिना वड़ा पाव अधूरा रहता है। इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहां से देख सकते हैं। इसलिए मैंने इस चटनी को बनाकर आज नहीं दिखाया है। अब हम वड़ा पाव को लगाना शुरू करते हैं। नीचे की तरफ हम लगाएंगे हरी चटनी। इसकी एक लेयर में हमें तीखी चटनी लगानी है और ऊपर की तरफ दूसरी लेयर जो है वो मीठी चटनी की लगानी है। बीच में हम लहसुन की सूखी चटनी छिड़क देंगे और अब पाव के बीच में हम रख देंगे गर्मा गर्म वड़ा। इसको हल्का सा प्रेस कर देंगे। ये देखिए मज़ेदार वड़ा तैयार है। और अब दूसरे वड़ा को भी हम इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो मीठी चटनी, तीखी चटनी, बीच में गर्मा गर्म वड़ा और उसके ऊपर लहसुन की सूखी चटनी। आ गया ना मुंह में पानी। तो फ्रेंड इसका टेस्ट अमेजिंग होता है। तो ये लीजिए थाली तैयार है। दो वड़े और हमने रख दिए गर्मा गर्म, लेकिन हाँ अभी मिर्च तो बाकी ही है। तो अब हम तली हुई मिर्च में डालेंगे थोड़ा सा नमक, क्योंकि हमने नमक नहीं डाला है। तो अब आप इस चटपटे वड़ा पाव का आनंद लीजिए और मुझे बताइए कि मेरी रेसिपी कैसी है। अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।